नमस्कार DD UTTARAKHAND के हमारे खास कार्यक्रम रोजगार समाचार में मैं संध्या सेमवाल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करते हैं रोजगार संबंधी विज्ञप्तियों के बारे में। तो आइए जानते हैं कौन से विभाग ने जारी की हैं कितनी विज्ञप्तियां। पहली विज्ञप्ति के बारे में बात करेंगे जो जारी की गई है इंस्टीट्यूट आॅफ बैंकिंग पर्सोनेल सिलेक्शन द्वारा, जिसके अंतर्गत officer scale first, second, third और क्लर्क के 9640 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है स्नातक। आयु सीमा का निर्धारण प्रत्येक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 21 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ibps.in पर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं अगली विज्ञप्ति के बारे में जो जारी की गई है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा, जिसके अंतर्गत जूनियर ट्रांसलेटर और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर के दो सौ तिरासी पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है हिंदी या अंग्रेजी विषयों के साथ स्नातकोत्तर। 18 से 30 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 29 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। बात करेंगे अगली विज्ञप्ति के बारे में जो जारी की गई है बिहार एजुकेशन डिपार्टमेंट द्वारा, जिसके अंतर्गत प्राइमरी स्कूल टीचर के चौरानवे हजार पदों पर आवेदन जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है diploma in elementary education, CTET या स्टेट टीईटी। 18 से 37 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 14 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट education.bih.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर के 119 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत पद हैं S M E, credit analyst, S R executive, banking supervisory specialist, product manager, deputy manager. इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता है graduation, MTech, BE, BTech, CA, CMA, MBA आदि। आयु सीमा जिसके लिए अधिकतम बासठ वर्ष रखी गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 13 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website S B I dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। बात करते हैं अगली विज्ञप्ति के बारे में, जो जारी की गई है असम पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा, जिसके अंतर्गत junior engineer, assistant engineer, assistant architect के 577 पदों पर आवेदन जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है diploma, engineering degree, architecture degree. 21 से 38 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 24 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट apsc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। बात करेंगे अगली विज्ञप्ति के बारे में, जो जारी की गई है अरुणाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा, जिसके अंतर्गत कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम 2020 के उनासी पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है ग्रेजुएशन। 21 से 32 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 31 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website A P P S C dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। कर्मचारी चयन आयोग द्वारा उप निरीक्षक के एक हज़ार पाँच सौ चौंसठ पदों पर आवेदन जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है ग्रेजुएशन। 20 से 25 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 16 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। भारतीय वायुसेना द्वारा air force common admission test और एनसीसी स्पेशल एंट्री के दो सौ छप्पन पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है स्नातक, परास्नातक। 20 से 26 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 14 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website Indian air force dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं।
अगली विज्ञप्ति के बारे में बात करेंगे जो जारी की गई है उत्तर प्रदेश पावर काॅरपोरेशन लिमिटेड द्वारा, जिसके अंतर्गत तकनीशियन के 608 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है हाई स्कूल आईटीआई। 18 से 40 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 22 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website U P E N E R G Y dot in यानी U P energy dot in पर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं अगली विज्ञप्ति के बारे में, जो जारी की गई है हिमाचल प्रदेश स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड द्वारा, जिसके अंतर्गत जूनियर टीममेट जूनियर हेल्पर के एक हज़ार आठ सौ बयानवे पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता है हाई स्कूल। 18 से 30 आयु वर्ग के सभी उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 20 जुलाई 2020। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website H P S E B dot in पर विजिट कर सकते हैं। तो ये थी आज की रोजगार संबंधी कुछ विज्ञप्तियाँ। उम्मीद करते हैं आज का ये अंक आपके भविष्य को लेकर लाभप्रद होगा। आज के कार्यक्रम संबंधी कोई भी राय या जानकारी अगर आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ सोशल मीडिया द्वारा भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक पर हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज दूरदर्शन उत्तराखंड को लाइक कर सकते हैं। इसके साथ ही यूट्यूब पर हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल DD UTTARAKHAND को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ट्विटर द्वारा भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जिसका पता है DD UTTARAKHAND. मुझे यानी संध्या सेमवाल को अब दीजिए इजाज़त। जल्द मुलाकात होगी रोजगार समाचार के नए अंक में रोजगार संबंधी कुछ और नई विज्ञप्तियों के साथ। नमस्कार।